जोहार, जय मूल निवासी, मैं Ravindra Rane और आप देख रहे हैं MNTV. लोकतंत्र में हो या राजतंत्र में वास्तविक राजा रानी के पेट से जन्म नहीं लेता है। राजा जन्म से पैदा होना जरूरी है। मुझे राजा बनने के लिए जीना है, यह व्यक्ति अपने जीवन के शुरुआती दौर में तय करता है। वैसे एक राजा थे Sayajirao Gaekwad. आधुनिक भारत में आज़ादी के पहले वैसे तो भारत में साढ़े छह सौ से ज़्यादा संस्थान थे। वैसे संस्थान ब्रिटिश शासन के अंकित थे। बाकी सभी राजा महाराजाओं का जीवन ऐश करना, राजा बनकर अपनी जिंदगी जीना उनके जीवन का मकसद था। भारत में ब्रिटिश शासन में दो राजा थे, एक करवीर संस्थान के राजश्री शाहू महाराज, दूसरे बड़ौदा नरेश Sayajirao Gaekwad. राजर्षि शाहू महाराज ने भारत में सबसे पहले आरक्षण की नीति शुरुआत किया था। राजर्षि शाहू महाराज और बड़ौदा नरेश Sayajirao Gaekwad, इन दोनों राजाओं ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मदद किया था और इन्हीं वजह से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सभी भारतीयों के लिए अतुलनीय कार्य कर चुके थे, संविधान बनाया था। डॉक्टर अंबेडकर इन दोनों राजाओं के कृतज्ञ थे। आज बहुजन समाज के महत्वपूर्ण घटक कुणबी, मराठा, ओबीसी और अनुसूचित जाति के इन नैसर्गिक रिश्तों को यानी बहुजन समाज के लोगों के बीच में आपस में दूरियां बनी हुई हैं। मूल निवासी बहुजन समाज में सामाजिक ध्रुवीकरण ना हो, इसके लिए ब्राह्मणों ने एक दूसरे के प्रति द्वेष भाव निर्माण किया, उसका षड्यंत्र रचा। मूंगफली मैंने नहीं खाई, उसके छिलके मैं नहीं फेंकूंगा, यह बाल गंगाधर तिलक का किस्सा यानी शिक्षकों का असम्मान करने का किस्सा, यही कलम कसाई ब्राह्मण सिखाते थे। मगर हमारे मूल निवासी बहुजन समाज के महापुरुषों के बीच का जो गहरा रिश्ता है वो कभी इन कलम कसाई ब्राह्मणों ने नहीं सिखाया। छत्रपति शिवाजी महाराज का राष्ट्रव्यापी जन आंदोलन अफगानिस्तान से लेकर कन्याकुमारी तक बनाने के लिए, उनका स्वराज्य बनाने के लिए बड़ौदा में उनके वंशज मल्हारराव गायकवाड़ आए थे। बड़ौदा नरेश Sayajirao Gaekwad आमतौर राजा थे। हमें इतना ही पता है कि स्वामी विवेकानंद जी ने शिकागो में सर्वधर्म परिषद में जाकर ब्राह्मण धर्म की पताका रखी थी, मगर बड़ौदा नरेश Sayajirao Gaekwad पहली, दूसरी और तीसरी सर्वधर्म परिषद में वो प्रमुख थे। भारतीयों को मूलभूत अधिकारों के लिए इंग्लैंड में जाकर पहली और दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में Sayajirao Gaekwad गए थे, जिस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से डॉक्टर अंबेडकर जी ने भारतीयों के लिए प्रौढ़ मताधिकार, दो मतों का अधिकार यानी डुअल वोट, अस्पृश्यों के लिए अलग चुनाव क्षेत्र यानी स्वतंत्र चुनाव क्षेत्र, पर्याप्त प्रतिनिधित्व के अधिकार लाए थे। उस समय Sayajirao Gaekwad डॉक्टर अंबेडकर जी के बड़े समर्थक थे।
Sayajirao Gaekwad इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भारतीयों की समस्या और संस्थानों की समस्या इस पर बयान करने के लिए संस्थानिकों के प्रतिनिधि के रूप में उपस्थित थे। आज़ादी के पहले और संविधान निर्माण होने के पहले अपने संस्थान में यानी बड़ौदा में सर्व शिक्षा अभियान लागू किया था। स्वतंत्र संग्राम सेनानी गांधी जी, दादाभाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, तिलक को भी आर्थिक सहयोग किया था। Sayajirao Gaekwad जी ने जाति व्यवस्था निर्मूलन, बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह कानून बनाए थे, अपने संस्थान में लागू किए थे। राजकीय आज़ादी के साथ साथ सामाजिक न्याय और आज़ादी देने के वे पक्षधर थे। सतारा के रय शिक्षण संस्था के कर्मवीर भाऊराव पाटिल जी को, पुणे के डेक्कन कॉलेज को और बनारस के हिंदू विश्वविद्यालय को सुचारू रूप से चलाने के लिए आर्थिक सहायता भी प्रदान किया था। जब बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक मदन मोहन मालवीय जी Sayajirao Gaekwad जी के पास आर्थिक सहायता मांगने गए थे, तब BarodaNaresha Sayajirao Gaekwad ने मदन मोहन मालवीय के सामने एक प्रस्ताव रखा कि जब तक आप आपके बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में पिछड़े वर्ग और अछूत जाति के विद्यार्थियों को अलग शिक्षा नहीं देते हैं, तब तक मैं आपको आर्थिक सहायता नहीं देने वाला हूं। मगर मदन मोहन मालवीय अत्यंत जातिवादी व्यक्ति था। उन्होंने BarodaNaresh की मदद को पहले ठुकरा दिया और आखिरी में BarodaNaresha Sayajirao Gaekwad के शर्तों पर मदद भी लिया। राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले जी के किसानों का कोड़ा, जिसे मराठी में शेतकऱ्याचा आसूड कहा जाता है, उसे प्रकाशित करने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान किया था। मराठी में किताब थी। 1990 के बाद हिंदी में भी किसानों का कोड़ा एक किताब के साथ साथ राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले जी के अक्षर साहित्य बहुजन समाज में आने के बाद जागरूकता निर्माण हो रही है, उसके जनक BarodaNaresha Sayajirao Gaekwad थे। विद्या की देवता सावित्री फुले, जो राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले के निर्माण के बाद जो सत्यशोधक मूवमेंट चला रही थी, उनको भी आर्थिक सहयोग Sayajirao Gaekwad ने किया। BarodaNaresh अनेक भाषाओं के ज्ञानी थे। हिंदी, मराठी, गुजराती, इंग्लिश, संस्कृत सहित अनेक भाषाओं का उनका ज्ञान था। वे भाषा शास्त्र, इतिहास, तत्वज्ञान के पंडित थे। उन्होंने कैसर टू सुल्तान नामक किताब भी लिखी थी। अनेक भाषाओं के किताबों का भाषांतर किया था। अपने संस्थान में सेंट्रल लाइब्रेरी बनाई थी। उपनिषदों का हिंदी में भाषांतर करने के लिए मराठा जाति के संस्कृत, हिंदी और मराठी के भाषा ज्ञाता केलस्कर गुरु जी को इसी काम पर लगाया था। आज भी सेंट्रल लाइब्रेरी बड़ौदा में बड़ी शान से खड़ी है। अपने संस्थान में आर्थिक स्थिति सुचारू रूप से शुरुआत हो, इसके लिए जीरो ब्याज दरों पर कर्जा का बंटवारा हो, इसके लिए बैंक ऑफ बड़ौदा का निर्माण किया था।
ऐसे ही बांग्लादेश के अर्थशास्त्री एवं नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस ने जीरो ब्याज दरों पर कर्जा का अपनी ग्रामीण बैंक बनाई थी। उनकी वजह से बांग्लादेश में आर्थिक सुधार शुरू हुआ। बांग्लादेश की क्रिकेट टीम की स्पॉन्सर ग्रामीण बैंक हुआ करती थी। बैंक ऑफ बड़ौदा ने इसके पहले उनके संस्थान में लोगों का आर्थिक उत्थान किया था। आज बैंक ऑफ बड़ौदा दुनिया की सबसे बड़ी ज़्यादा ब्रांच होने वाली बैंक है। वैसे भारत में सबसे ज़्यादा बड़ी bank State Bank of India है। बड़ौदा में रेलवे चार एयरपोर्ट भी बनाए थे। Sayajirao Gaekwad जी ने 1910 को तथागत बुद्ध का और 1914 को छत्रपति शिवाजी महाराज का स्टैचू बड़ौदा में बनाया था। ऐसे वे महान आधुनिक भारत के शिल्पकार BarodaNaresha Sayajirao Gaekwad थे।